विद्ण हेलो गाइज आज की वीडियों में मैं लाया हूँ आपके स्मार्टफोन के चार्जर को क्या आपने कभी ये सोचा है कि आपके स्मार्टफोन चार्जर में इस तरह से यहां पर डिनोट कर दिया जाता है। इतने बोलट पर और यह कितने इंपूट लेगा और कितने आउटुट देगा ये तोनों charger में आपको देखने को मिल जाता है तो आज की वीडियो में आपको इसे की बारे में जानकारी मिलेगी आप मेरे साथ इस वीडियो के लाज तक बने रहे अभी तक पोरियाक आपने मेरे चैनल को subscribe कर लें बेल icon all पर click कर दें ऐसे इंटरेस्टिंग video पाने के लिए का स्मार्टफोन का charger है और एक स्वामी का स्मारथफोन का charger है तो ये दोनुग जो adapter है यहां पर मैं आपको दिखाऊंगा realmy adapter में आपको ऻूंबर है यहां पर input जो दिया हुआ है 100 बोल्ट से लेकर के 240 बोल्ट तक अब देखें अगर आप इस 100 बोल्ट देते हैं 240 बोल्ट के बीच में तो आपका ये चारजर बिल्कुल सही से वर्क करेगा और 50 से लेके 60 हर्च जैसे कि हमारे इंडिया में 50 हर्च होते हैं तो ये आपका 50 हर्च क्योंकि यहां पर जो देख रहे हैं एसी का जो सेंबल आप देख रहे हैं वह यहां पर दिया गया है 220 बोल्ट के बाद 50 हर्च के बाद और यहां आउट्पुट में 5 बोल्ट उसके वाद सेंबल जो है वो डिसी का है तो इससे आप यह जान सकते हैं कि हमारा जो चार्जर ह है और चार्ज fr Sa Caribbean के लिए चुड़ेहरा दे आप रदैंगे यहां यहां जोिया चार्जोर wal लगा sl nastar agriculture वाल आई पास प्टाई उप्लिए त्छल्ड होता है कि जैसे कि आपका स्मार्टफोन टू एंपियर है और आपको Tre-do to मिला है पट Ryan अerg्ऽी अशीन आता है जिसमें आप क्या करते हैं कि अपने स्मार्टफोन जो टू when रगांए उसे आप एक एंपिआर पर स्मार्टफोन पर वो जल्दि ही खराब हो जाता है और आपका चारर भी खराब हो जाएगा क्यूंकि वह वरनम की का पावर को दे रहा है बट आप उससे कह तूमिरॅ का पावर ले तक दिया हुआ है यानि कि आप इसे अगर ट्रेन में सफर कर रहे हैं तो आपको वहाँ पर 110 वोल्ट मिल जाता है तो आपका डॉक्टर बिल्कुल सही से आपके स्माटफोन को चार्ज कर देगा तो इस तरह से आप 100 वोल्ट से 240 वोल्ट तक में भी आप इसका यूज कर सकते ह है अब DC जो देगा वो करीब DC 5 वोल्ट 1 एंपियर देगा तो इस तरह से आप अपने स्माटफोन को वन एंपियर के 5 वोल्ट 1 एंपियर से आप अपने स्माटफोन को चार्ज कर सकते हैं बट अब जो जितना भी स्माटफोन आ रहा है 1 एंपियर 2 एंपियर में अब अधिक से लेके 240 वोल्ट तक में आप इसे यूज करते हैं तो आपकी अस्मार्ट फोन चार्जर का जो है इसकी गारेंटी होती है बट आप इसे अगर 100 वोल्ट से कम में देते हैं तो आपका मॉइल फोन चार्जिंग होना वो थोरा सा डिपली ओफ ओन होना शुरू हो जाएगा और स्यूज करते हैं उसमें आपका चार्जर क्राल हो सकता है आप अगर 240 वोल्ट से यादा देते हैं Đ miss अबेते हैं इसे और बौक एदूप्टर सहिसे वर्क नहीं करेगा उसमें भी कोई कोम्पोनेंट जो है वो ब्रेक हो सकता है जिससे आपका चार्जर देखें कि A helping adapter बहु ऐसे कंडिशन में आपका चार्जर जो है वो खराब हो जाएगा क्यूंकि वो 1A या फिर 2A का लोड वो आउटपुट देता रहता है उस पर लोड ना होने के कारण उसका IC जो है वो अधिकतर ऐसे कंडिशन में ब्रेक हो जाता है जिससे आपका IC ब्रेक होने के बाद आपका नहीं बन पाता है तो यह प्रॉब्लम हो सकती है तो इस तरह से आपने आज के वीडियो में आपके स्मार्टपून चार्जर में इस तरह से क्यूंड इनोट कर दिया जाता है कि आपको 100 से लेके 240 वोल्ट तक में ही सही से वर्क करता है तो अभी तक के लिए इतना ही बन्हार dal को फिलिए कर दो से भी तक वरे तक के लflower से वर्क कि धेयर अश। कूरण ड्रक कर दो अकि आर Bureau my channel